कि यह आपका वी रियलमी के फोन लॉक हो गिया है जिस कारण से आप अपने फोन में लगेवे लॉक को आप अनलोक नहीं कर पाघे हो तो फ्रेंट आज की इस वीडियो में हम आज आपको बताएंगे यह दित आप रियलमी के फोन यूज़ करते हो रियलमी का कोई भी मोडल और अपने फोन में लॉक स्क्रेंट पासवर्ड पींग पैटन लॉक भूल गये हो तो आप अपने फोन को कैसे अनलोग करेंगे आज मैं आपको बताऊंगा तो फिर वीडियो को आप लाश्ट ज़रूर देखना इस वीडियो म आपका पैसा खर्चोगा और नहीं आपका मॉवाइल का डाटा डिलेट होने वाला है इस वीडियो में अगर आप वीडियो लाश्ट देख लेते हो तो आप घर बैठे या अपने फोन को अनलोग कर सकते हो बीना डाटा डिलेट किये और बीना पैसा वेस्ट किये तो आए सब्सक्राइब करने के लिए पहले पहले अपने से सिम कारण के बाद आप अपने phone को restart कर लीजिएगा क्योंकि यह मैंने पहले से कर रखा था इसके बाद आप lock screen आपका open होगा पिलोख है पैटन लोख है यह पासवल होग है कोई problem नहीं यहाँ पे आप emergency call का option देख रहे हो तो यहाँ पर आपको क्या करना मास एक service center का code यहाँ पर यूज करना देख सकते हैं यहाँ पर मैंने code यूज कर रहा हूं तो यह code आप लोग अपने phone में copy कर लीजिए ध्यान से copy किजीए कि कोई अंक आपका छूटना नहीं चाहिए इसके बाद आपको क्या करना परेगा फ्रेंट इस code को डाइल करने के बाद इस code को हमें activate करना है service center से call वाला option देख रहे हो call पे click करेंगे और यहाँ पर आपके सामय स्क्रीन पर एक notification आएगा आपको यहाँ पर कर देना है और इस code को erase कर लेना इतना काम करने के बाद यहां पर इस टार है जीरो और यह है डायल कीजिए यह को डायल करती आप इंजीनियर मोड के जर्श नीचे देखिएगा तो वहां पर आपका अंग भी चेंज हो सकता है जरूरी नहीं कि मेरे फोन में यहां पर बारा सो कर रहा है तो आपके फोन में भी वही सो करेगा कोई प्रोब्लम नहीं बर जितना है उतने बड़ा आपको किलिक कर देना है ठीक है ना बारा टैम क्लिक कर दीजिए क्लिक करने के बाद इसे बैक कीजिए बैक करने कर मेनुल टिस को ओपन कीजिए और सबसे लाश्ट बाला पेज मिलेगा और यहां पर रिसेट कंप्लीट पर किलिक किजिए आपके फोन में प्रेंट पास्टो जो भी लोग होगा उपलब्लम यहां पर का थी बेल लाइक निए मिप्रेस करें जेगा थैंक्स फूर वाचिन